कैसे हो दोस्तों, जाहिर होगा कि आप अच्छे होंगे, अगर नहीं तो कमेंट में बताना कि क्या समस्या है। दोस्तों आज हम इस वीडियो में Dermiford K5 cream के साइड इफेक्ट के बारे में बात करेंगे कि इस क्रीम का यूज सही तरह से नहीं होता है तो क्या-क्या साइड इफेक्ट नजर आ सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को पूरा जरूर देखें और मन लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। दोस्तों Dermiford K5 जो क्रीम होती है वह खुजली, दाद, एक्जिमा और सोराइसिस जैसी त्वचा संबंधित समस्याओं को कम करने में मदद करती है, मगर इसका उपयोग सही तरह से न करने या फिर डॉक्टर ने जैसा आपको यूज करने को कहा है और आप उस तरह से यूज नहीं करते हैं तो आपको साइड इफेक्ट नजर आ सकते हैं। Dermiford K5 cream मरीज को उम्र के आधार पर अलग-अलग दी जाती है, तो ऐसे में साइड इफेक्ट नजर आ सकते हैं। Dermiford K5 cream लिंग के आधार पर भी अलग-अलग होती है और गलत यूज करने के कारण से इसके साइड इफेक्ट नजर आ सकते हैं। दिन में अधिक बार उपयोग करने के कारण से भी इसके साइड इफेक्ट नजर आ सकते हैं। इस तरह से दोस्तों बहुत से ऐसे कारण होते हैं जब आप Dermiford K5 cream का उपयोग सही तरह से नहीं करते हैं तो आपको साइड इफेक्ट नजर आ सकते हैं। अगर बात की जाए कि यह साइड इफेक्ट क्या होते हैं तो वह कुछ इस तरह से होंगे। नंबर वन, त्वचा का पतला होना। दोस्तों अगर आप बार-बार किसी स्थान पर Dermiford K5 cream का उपयोग करते हैं तो जाहिर होगा कि उस स्थान पर बार-बार इसका उपयोग करने के कारण से त्वचा पतली होने लग जाएगी। और आपको बता देते हैं कि यह तभी होगा जब इस दवा का उपयोग सही तरह से न होकर एक साइड इफेक्ट के रूप में होता है, यानी त्वचा का पतला होना एक साइड इफेक्ट होता है। नंबर टू, इस्तेमाल वाली जगह पर रिएक्शन होना। दोस्तों जब आप Dermiford K5 cream का उपयोग करते हैं तो यह त्वचा पर उपयोग किया जाता है, यानी किसी विशेष स्थान की त्वचा पर भी इस दवा का उपयोग किया जाता है जहां पर आपको तकलीफ होती है। आपको बता देते हैं कि उस स्थान पर सही तरह से इसका उपयोग न करने के कारण से रिएक्शन हो जाता है, जिस स्थिति के अंदर जलन, खुजली और लालिमा देखने को मिल सकती है। अगर आपको ऐसा कुछ देखने को मिलता है तो आपको बता देते हैं कि यह Dermiford K5 cream के उपयोग करने के कारण से होने वाला एक साइड इफेक्ट होता है। नंबर थ्री, जलन होना। दोस्तों अगर आपने Dermiford K5 cream का उपयोग अपनी त्वचा पर किया है तो आपको बता देते हैं कि इसका एक साइड इफेक्ट नजर आता है जो कि जलन होना होता है। अगर आपको त्वचा पर उस स्थान पर जलन जैसी महसूस हो रही है तो यह एक तरह का साइड इफेक्ट होता है। नंबर फोर, खुजली होना। दोस्तों Dermiford K5 जो क्रीम होती है उसका उपयोग अधिक मात्रा में कर लेने के कारण से उस त्वचा वाले स्थान पर खुजली होने लग जाती है। अगर आपको भी खुजली हो रही है तो आपको बता देते हैं कि यह इस दवा के कारण से होने वाला एक तरह का साइड इफेक्ट होता है। नंबर फाइव, लालिमा।
दोस्तों, Dermiford K5 cream का उपयोग करने के कारण से उस स्थान पर लालिमा देखने को मिलती है तो इसका मतलब यह होता है कि उस स्थान पर साइड इफेक्ट नजर आ रहा है। यानी Dermiford K5 cream का उपयोग करने के कारण से कभी भी लालिमा देखने को नहीं मिलती, मगर ऐसा देखने को मिल रहा है तो इसका मतलब है कि यह एक तरह का साइड इफेक्ट होता है। तो इस तरह की साइड इफेक्ट वाली स्थिति के अंदर आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए और उनसे बात करनी चाहिए। अब बात करें कि साइड इफेक्ट क्यों देखने को मिलते हैं तो आपको हमने थोड़ा बहुत पहले भी बताया कि अगर आप सही तरह से क्रीम का उपयोग नहीं करते हैं, यानी डॉक्टर के अनुसार बताए गए तरीके से इसका उपयोग नहीं करते हैं तो आपको साइड इफेक्ट नजर आ सकती हैं। मगर कुछ अन्य कारण भी होते हैं जिनसे साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं, जो कुछ इस तरह से होते हैं। Dermiford K5 cream का उपयोग अधिक कर लिया जाता है तो एक साइड इफेक्ट नजर आता है, यानी जब आप इस दवा का उपयोग अधिक मात्रा में करते हैं तो आपको साइड इफेक्ट जरूर देखने को मिलता है। तो इस कारण से जैसा आपको डॉक्टर ने बताया है उसी तरह से इसका उपयोग करना चाहिए। नंबर टू है लीवर रोग होने पर। दोस्तों, अगर आपने Dermiford K5 cream का उपयोग किया है और आपको लीवर का रोग होता है, यानी लीवर का किसी प्रकार का रोग होता है और उस स्थिति के अंदर Dermiford K5 cream का उपयोग किया जाता है तो साइड इफेक्ट नजर आ सकते हैं। ऐसी स्थिति के अंदर डॉक्टर के पास जाना चाहिए और उनसे बात करनी चाहिए। नंबर थ्री, पेट में सूजन होना। दोस्तों, पेट में सूजन होना भी कई लोगों के अंदर देखने को मिल जाता है और ऐसे में अगर आपको दाद, जलन जैसी कुछ शिकायत होती है और आप Dermiford K5 cream का उपयोग कर लेते हैं तो आपको साइड इफेक्ट नजर आ सकती है। इसी कारण से हम कहते हैं कि बिना डॉक्टर की अनुमति के कभी दवा का उपयोग नहीं करना चाहिए। नंबर फोर, आंतों में सूजन होने पर। दोस्तों, अगर आपकी आंत के अंदर किसी प्रकार का सूजन है और आप Dermiford K5 cream का उपयोग कर लेते हैं तो आपको बता देते हैं कि आपको निश्चित साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं, क्योंकि डॉक्टर के द्वारा इस स्थिति के अंदर कभी भी इस दवा को नहीं दिया जाता। अगर आपको ऐसा कुछ देखने को मिलता है तो आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए और उनसे बात करनी चाहिए। नंबर फाइव, गर्भावस्था में। दोस्तों, आपको बता देते हैं कि गर्भावस्था वह स्थिति होती है जिस स्थिति के अंदर महिला के पेट में संतान का पालन हो रहा है और ऐसी स्थिति के अंदर आप Dermiford K5 cream का उपयोग करते हैं तो आपको साइड इफेक्ट देखने को मिल भी सकता है और नहीं भी मिल सकता। इस कारण से आप अगर गर्भावस्था की स्थिति के अंदर हैं या फिर कोई भी गर्भावस्था वाली स्थिति के अंदर हैं तो डॉक्टर की अनुमति के ही इस दवा का उपयोग करना है, क्योंकि बिना डॉक्टर की अनुमति की क्रीम का उपयोग करने के कारण से साइड इफेक्ट नजर आ सकते हैं। Number six, Dermiford K5 cream लिंग के आधार पर भी अलग अलग होती है। इस कारण से अगर आपने इस दवा का उपयोग किया है और आपके लिए यह दवा नहीं बनी है तो भी आपको साइड इफेक्ट नजर आ सकती है। इस कारण से डॉक्टर की अनुमति से ही इसका उपयोग करना चाहिए। Dermiford K5 cream उम्र के आधार पर भी अलग अलग होती है। इस कारण से कम या ज्यादा वाली उम्र वाली स्थिति के अंदर इस दवा का उपयोग कर लिया जाता है तो साइड इफेक्ट नजर आ सकते हैं। अगर आपको ऐसा कुछ देखने को मिलता है तो डॉक्टर के पास जाएं और उनसे बात करें। कुल मिलाकर बात यह है कि अगर आप स्वयं ही इसका उपयोग करते हैं तो साइड इफेक्ट देखने को मिल जाती है। इस कारण से बेहतर होगा कि आप बिना डॉक्टर की अनुमति की कभी भी इसका उपयोग न करें। अगर आपने पहले से ही इसे यूज कर लिया है और आपको साइड इफेक्ट देखने को मिल रही है तो इसी समय अपने डॉक्टर के पास जाकर इस बारे में बात करें। डॉक्टर से बात कर ली जाए तो अच्छा रहता है। बाकी आपको फिर से बता देते हैं कि बिना डॉक्टर की अनुमति की दवा नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि अलग-अलग लोगों के लिए क्रीम अलग-अलग हो सकती है। इसे यूज करने के प्रकार भी अलग-अलग हो सकते हैं। इस कारण से डॉक्टर से पहले बात करें और फिर इस क्रीम का उपयोग करें। बाकी आप जो कुछ पूछना चाहते हैं वह कमेंट कर सकते हैं। आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें और सुरक्षित रहें।